Hello all, welcome to my channel. आज हम एक शॉर्ट एंड क्विक रीडिंग करने जा रहे हैं रिगार्डिंग taurus. अगर सन मून और राइजिंग की पोजीशन आपकी taurus यानी कि vrashabh rashi है तो ये रीडिंग आपके लिए है। एक जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग बिल्कुल नहीं है, सीधा पे ध्यान न देते हुए ध्यान किस पे ध्यान एनर्जीज पे, और ये कलेक्टिव रीडिंग आपकी पसंद नहीं है तो हो सकता है एनर्जीज आप लोगों के साथ मैच करें, हो सकता है ना करें। अगर मैच करती है तो क्लेम करें, अदरवाइज लीव इट। इसमें हम चेक करेंगे कि 28th ऑफ february से लेकर 28th ऑफ february तक का जो टाइम पीरियड है वो आप लोगों का कैसे रहने वाला है। So please angels and universe guide me for Taurus vrashabh rashi from 20th of February to 28th of February 2023. Taurus vrashabh, ये जो कार्ड्स हैं मैंने आपके पहले ही शफल एंड मेडिटेट करके रखे हुए हैं। सो लेट्स सी tarot आपके बारे में क्या कहता है। Let's start it. Three of swords, okay, the fool, four of cups, आपका चैलेंज है क्वीन ऑफ कप्स, एंड आपका बॉटम ऑफ द डेक है page of cups with three of pentacles, nine of pentacles, the sun and the ten of cups. Okay, very nice read. तो मैं देख सकती हूँ कि पास्ट का कोई हार्ट पेन एंड ट्रॉमा है आपका, किसी तरह का कोई बिट्रेयल आपने डेफिनेटली सहा है, झेला है, एंड हार्ट ब्रेक है जिसकी वजह से कम्प्लीटली मुझे शैटर्ड नज़र आ रहे हो, बट आपने अपने आप को काफ़ी अच्छे से संभाला है मस्त से taurus, एंड इसी वजह से आप प्रेजेंट में मुझे एक फ्रेश एंड न्यू स्टार्ट करते हुए दिखाई दे रहे हो। अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो, पुरानी चीज़ों को पीछे छोड़ते हुए, एंड आप काफ़ी एफर्ट्स डाल रहे हो, एंड चीज़ें आपके लिए आप देखोगे आप इतनी इंस्पायरिंगली एंड क्रिएटिवली सारी चीज़ें अपने लिए हैपन कर रहे हो कि नहीं मेरे को एक न्यू स्टार्ट, फ्रेश स्टार्ट चाहिए, अपनी लाइफ में मुझे आगे बढ़ना है, आई एम स्टक। एंड आप इतने ज़्यादा हार्टफुल उन चीज़ों को अपने लिए कर रहे हो, अपने आप को स्टैब्लिश करने के लिए कर रहे हो, अपने रिलेशनशिप के लिए हो सकता है, अपने करियर के लिए हो सकता है, फैमिली के लिए, जिस भी टर्म में आप देख रहे हो कि आपके लिए चीज़ें एक बहुत ही मैजिकली एंड सिंक्रोनिसिटी में होती भी चली जाएंगी। काफ़ी लोगों से मिलते हुए जुलते हुए देख रही हूँ मैं, नॉलेज गैदर करते हुए देख रही हूँ मैं, हेल्थ पे काफ़ी फोकस देख रही हूँ। इन शॉर्ट मैं आप के लिए happiness, stability, success, family completion सब देख रही हूँ। एंड ये कोई और नहीं कर रहा है आपके लिए, आप खुद ही कर रहे हो, अपने आप को बहुत अच्छे से हील कर रहे हो आप। एंड मैं आपको नियर फ्यूचर में काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ भी आते देख रही हूँ, जिस भी टर्म में आप ये रीडिंग देख रहे हो, जिस भी कंसर्न में काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी। अब ये डिपेंड आप पे करते हैं कि आप कौन सी अपॉर्चुनिटी चूज़ करते हो एंड उसका कैसे फ़ायदा उठाते हो। आपका चैलेंज यही है क्वीन ऑफ कप से कि पास का जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा है उसकी वजह से आप लव से अपने आप को पीछे खींच रहे हो, हर चीज़ में आगे बढ़ना चाह रहे हो, फैमिली में, करियर में, इंटरनली सब कुछ अपने लिए बहुत अच्छे से कर रहे हो, बट जहाँ प्यार का नाम आता है आप अपने आप को पीछे खींच लेते हो। वही आपका चैलेंज है। क्या आप अपने लव्ड वन या अगर कोई पार्टनर है या कोई भी लव्ड वन है उसके साथ आप आगे बढ़ते हो या नहीं बढ़ते हो, प्यार को वापस एक्सेप्ट करते हो या नहीं करते हो, प्यार को अपनी लाइफ में जगह देते हो या नहीं देते हो। Taurus, इन शॉर्ट मैं आपको यही बोलूँगी that love is your challenge and आप बहुत अच्छे से इसे ओवरकम कर सकते हो क्योंकि आप, आपने बहुत अच्छे से अपने आप को हील किया है एंड अपने ऊपर मैं बोलूँगी अपने इनर सेल्फ पे बेसिकली आपने विजय पाई है। बस अब कहते हैं ना कि अगर कुछ हो जाए तो आपने उससे सबक सीखना है, है ना। हमें let go तो करना है बट ऐसा let go नहीं करना है कि हमें मीन्स अब कुछ चाहिए नहीं उससे रिलेटेड, ऐसा नहीं होना चाहिए। मीन्स इट्स लाइक कि आपको उससे लेसन लर्न करना चाहिए, फॉरगिव करना चाहिए, फॉरगेट नहीं करना चाहिए, because प्यार के बिना तो हम सब की आई थिंक लाइफ इनकम्प्लीट है। एक प्यार ही ऐसी चीज़ है जिसके लिए हम सब लोग ह्यूमंस कहलाते हैं, इमोशंस की वजह से ही हम ह्यूमंस कहलाते हैं, अदरवाइज तो हम रोबोट्स हो जाएंगे, right Taurus? So I hope कि आप इसे भी बहुत अच्छे से ओवरकम कर लो। जो आगे अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही हैं उनका फ़ायदा उठाओ। Be bold and make the first move. See universe आपको बोल रहे हैं कि आपको जो है फर्स्ट मूव लेने की ज़रूरत है। टॉक लेस फील मोर। जो आप बहुत अच्छे से कर रहे हो, महसूस कर रहे हो चीज़ों को एंड आगे बढ़ रहे हो, यूनिवर्स बोल रहा है इसी तरीके से फ्लो में बहते जाओ, ज़्यादा सोचो मत, ज़्यादा बोलो मत, जो महसूस कर रहे हो ना उसी को अपने एक्शंस बना लो। एंड अगर आपको लगता है कि आपको फर्स्ट मूव करना चाहिए तो गो फॉर इट। अपने आप को हिचकिचाओ मत कि मेरे पास में ये एक्सपीरियंस रहा है सो नहीं मैं सेकंड चांस नहीं दूंगा या दूंगी, या नहीं मुझे इस लव कंसर्न में आगे नहीं बढ़ना एंड ऑल। सिर्फ महसूस करो और फ्लो के साथ आगे बढ़ते रहो। एंड अगर आपको लगता है you should do the first move, so go for it Taurus. Give your relationship a chance. Oh my God, work on your partnership. आपके एंजल्स भी आपको बोल रहे हैं कि आपको अपने रिलेशनशिप को एक चांस देना चाहिए। Retreat, it's time to disconnect from the world and see new love is waiting for you. A person has stirred your romantic feelings. जिसके लिए भी आप महसूस कर रहे हो, डेफिनेटली आप किसी पर्सन के कंसर्न में अगर रीडिंग देख रहे हो तो आप उनसे डेफिनेटली बहुत प्यार करते हो एंड आप उनको एक दूसरा मौका दो बिकॉज लव आपका वेट कर रहा है। पूरे वर्ल्ड से डिस्कनेक्ट होके अपने अंदर अंदरूनी इनर सेल्फ से पूछो कि आप क्या चाहते हो and if you want that person, आप ये प्यार चाहते हो, ये कनेक्शन चाहते हो, तो give them a second chance because he is your love of a lifetime. So that's all I have for you, Taurus. I hope you get something out of it. Jai Shiv Shakti.